अब जैसे लाप्लास में देखा था हमने वन अपॉन टी से हमारा यदि हमारा मल्टीप्लाई हो रहा हो तो जितनी भी टी की पावर है, जैसे सपोज यहाँ पे टी की पावर वन है तो एक बार इंटीग्रेशन कर देंगे, और वन अपॉन टी की पावर स्क्वायर से हो रहा हो तो दो बार इसका इंटीग्रेशन होगा। लिमिट क्या थी यहाँ पर हमारी, पी टू इन्फिनिटी, यही थी, यानी कि हमारा Laplace as a function of T को as a function of P में बदलता है। पर एक चीज ध्यान रखें, लाप्लास inverse क्या होता है, लाप्लास का जस्ट अपोजिट होता है। तो यहाँ पर क्या होगा, आपकी बार लाप्लास inverse में वन अपॉन पी की पावर एन से मल्टीप्लाई हो रहा होगा, यानी कि one upon P, one upon P square, P cube, मतलब क्या होगा, जितनी भी पी की पावर से मल्टीप्लाई हो रहा है इतनी बार इंटीग्रेशन हो जाएगा। वन अपॉन पी से मल्टीप्लाई हो रहा है तो एक बार integration, one upon P square से मल्टीप्लाई हो रहा है तो दो बार इंटीग्रेशन हमारा हो जाएगा। पहले एक बार करेंगे, इसका मतलब ये नहीं दो बार का मतलब डबल इंटीग्रेशन, पहले एक बार करेंगे जो उसका रिजल्ट आएगा, फिर उसका दूसरी बार कर देंगे डीपी के रेस्पेक्ट में। ठीक, अब इंटरेस्टेड चीज है यहाँ पे लिमिट क्या आएगी। जैसे कि मैंने बोला laplace inverse क्या होता है, लाप्लास का जस्ट अपोजिट होता है। तो हमारा एफ पी का अपोजिट क्या होगा, टी, क्योंकि लाप्लास हमारा एफ पी क्या होता है, हमारा पी में तो चेंज हो जाता है as a function of P, तो यानी कि इसका inverse क्या होगा हमारा टी, तो हमारा ये हो जाएगा टी। अब क्योंकि ये अपोजिट है तो यानी कि यहाँ पे पी लोअर लिमिट में होता है तो टी अपर लिमिट में आ जाएगा। और इन्फिनिटी का हमारा रेसिप्रोकल क्या होता है, वन अपॉन इन्फिनिटी, यानी कि जीरो, तो हमारी इसकी लिमिट क्या हो जाएगी, जीरो टू टी। तो आप इसकी लिमिट डायरेक्ट भी याद रख सकते हैं, यदि कि पी की पावर से वन अपॉन पी से मल्टीप्लाई हो रहा हो तो हम क्या करेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे, जिसकी लिमिट क्या होगी, जीरो टू टी। वरना हम लॉजिक से भी याद रख सकते हैं, क्योंकि लाप्लास हमारा क्या होता है, बेसिकली laplace inverse का एक दूसरे से अपोजिट होते हैं। तो यहाँ पे पी आता है तो ये हमारा टी को पी में चेंज करता है तो पी की जगह टी आ जाएगा, क्योंकि ये लोअर लिमिट में आता है तो यहाँ पर लिमिट में आ जाएगा। और ये यहाँ पे पी टू इन्फिनिटी जाता है तो इन्फिनिटी का मतलब है इसका ये वो अपोजिट होता है तो ये भी अपोजिट होगा, यानी कि इसका रेसिप्रोकल होगा, या वन अपॉन इन्फिनिटी क्या होता है जीरो, तो इसकी लिमिट हो जाएगी जीरो टू टी। इससे फायदा ये होगा यदि आपको एक की भी लिमिट याद रह गई laplace inverse या लाप्लास में वन अपॉन टी या वन अपॉन पी से मल्टीप्लाई, दूसरे की लिमिट आप ऑटोमेटिक याद कर लेंगे। याद रखना प्लेस भी एक दूसरे से इंटरचेंज हो जाते हैं और लिमिट भी चेंज होती है, प्लेस भी चेंज करनी है। पी यहाँ पे नीचे आ रहा था तो टी ऊपर आएगा, इन्फिनिटी ऊपर आ रहा तो यहाँ पे टी जीरो नीचे की तरफ आएगा। ठीक, अब बात करते हैं, हम सीधा क्वेश्चन पर आ जाते हैं। हमारा laplace inverse निकालना है one upon P square into one upon P plus one. अब ये क्या है, one upon P minus A type का फॉर्मूला है और वन अपॉन पी स्क्वायर से मल्टीप्लाई हो रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि हमारा एफ पी तो ये है और एफ पी में पी से डिवाइड हो रहा है। पी से डिवाइड होने का मतलब है कितनी पी की पावर से डिवाइड हो रहा है, टू से, यानी कि दो बार इसका इंटीग्रेशन होगा। सबसे पहले हम एफ पी को सोल्व करेंगे, यानी कि laplace inverse निकालेंगे one upon P plus one का। जो भी इसका laplace inverse आएगा उससे दो बार क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन कर देंगे पी के रेस्पेक्ट में, जिसकी लिमिट क्या हो जाएगी जीरो टू टी। तो laplace inverse पी के रेस्पेक्ट में नहीं, टी के में होगा। क्यों होगा, क्योंकि हमारा as a function of P जैसे laplace inverse होगा as a function of T में ब्रेक हो जाएगा। ठीक, तो इसका laplace inverse क्या होगा, ई की power minus T, A T होगा, ई की पावर ए टी होता है। और ए कैसा आता है, यदि यहाँ पे ए पॉजिटिव है, पी प्लस वन है तो यहाँ नेगेटिव आ गया, और यदि यहाँ नेगेटिव होता तो वो पॉजिटिव आ जाता, तो ये चेंज हो गया। अब हमारा क्या है, वन अपॉन पी को कैंसिल करना। वन अपॉन पी को कैंसिल करने का तरीका क्या है, पी से डिवाइड होना, यानी कि इसका इंटीग्रेशन कर देना। लिमिट क्या होगी, जीरो टू टी, तो इसका लिमिट इंटीग्रेशन कर देंगे जीरो टू टी डी टी में, तो ई की पावर माइनस टी का क्या इंटीग्रेशन आएगा, ई की power minus T upon minus one, minus T का जैसे हम डिफरेंशिएशन कर देंगे, इसमें लिमिट पुट कर देंगे जीरो टू टी, तो ये क्या आ जाएगा, ई की power minus T, minus sign बाहर चल रहा होगा हमारा, माइनस ई की पावर जीरो यानी कि वन, या हम इसे बोलते हैं वन माइनस ई की पावर माइनस टी, ये इसका आ जाएगा इंटीग्रेशन। ये आया इसका फर्स्ट इंटीग्रेशन, यानी कि हमने ये सोल्व किया है, ये इक्वल टू किसके है हमारा one upon P, one upon P plus A, ये हमारा इसका लाप्लास inverse आया, यानी कि हमने एक बार जब पी मल्टीप्लाई हुआ है तो एक बार का ये असर हुआ है, पर हमारा किससे हो रहा है वन अपॉन पी स्क्वायर से मल्टीप्लाई, यानी कि हम इसका एक और बार इंटीग्रेशन करेंगे जो हमारा बनकर आया है। तो हमें Laplace inverse of one upon P square upon one upon P plus A को निकालने के लिए क्या करना होगा, ये जो हमारा बनकर आया है इसका एक और बार इंटीग्रल कर देना है टी के रेस्पेक्ट में। तो इसका एक और बार इंटीग्रेशन करोगे, वन का क्या आ जाएगा टी, लिमिट क्या आ जाएगी जीरो टू टी, और ई की पावर माइनस माइनस टी था, ई की पावर माइनस टी का इंटीग्रेशन ई की पावर माइनस टी होगा, माइनस साइन बाहर आ जाएगा, जीरो टू टी होगा। इसे सोल्व करेंगे तो टी माइनस जीरो टी आ जाएगा, ई की पावर टी हमारा क्या आ जाएगा, ई की पावर जैसे टी की जगह टी पुट करोगे ई की पावर माइनस टी, और ये हमारा आ जाएगा माइनस वन, ठीक, अपॉन माइनस माइनस ये आपस में हो जाएंगे कैंसिल, तो ये प्लस वन जाएगा। तो इस तरीके से इसका Laplace inverse of one upon P square upon one upon P plus A का ये आ जाएगा। नेक्स्ट हम एक और क्वेश्चन देख लेते हैं इस पर, एक सेकंड, हमें Laplace inverse निकालना है one upon P square into one upon P square plus four. Into का साइन मैं अलग से इस वजह से लेता हूँ जिससे ईजी हो जाए, आप भी क्वेश्चन को इसी तरीके से नोट डाउन करना जिससे आपको पता लग जाए वन अपॉन पी स्क्वायर से मल्टीप्लाई हो रहा है, यानी कि पी स्क्वायर से हम बोलते हैं डिवाइड हो रहा है, जिससे हम पता कर सकें इंटीग्रेशन और डिफरेंस। ये हमारे लाप्लास में हेल्पफुल हो जाता है। तो सबसे पहले one upon P square plus four है, तो इसे हम Laplace inverse क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन पी स्क्वायर को अलग one upon P square plus two का स्क्वायर, और जब भी न्यूमिनेटर में पी ना आ रहा हो यानी कि वो क्या होता है साइन का, तो Laplace one upon P square का मतलब क्या है, इसमें दो बार इंटीग्रेशन होगा। तो सबसे पहले हम एफ पी का Laplace inverse निकालेंगे। एफ पी क्या है हमारा, ये Laplace inverse one upon P square plus two का स्क्वायर का मतलब क्या हो जाएगा sine A T upon A, यानी कि sine two T upon two. तो ये तो हो गया Laplace inverse of F P का। पर हमें वन अपॉन पी स्क्वायर भी कैंसिल करना है, तो उसका तरीका क्या होगा, हमें इसका दो बार इंटीग्रेशन करना होगा। एक बार इंटीग्रेशन कैसे होगा, जीरो टू टी कर लेंगे हम, ठीक, डी टी, यानी कि वन अपॉन पी का हो गया, ये किसके इक्वल हो गया Laplace inverse one upon P into one upon P square plus two का स्क्वायर। ये खाली अभी एक पावर का करेंगे सबसे पहले, ये वन बाई वन इंटीग्रेशन होगा, तो इसका वन अपॉन टू बाहर ले ले, साइन टू टी का क्या हो जाएगा cos two T upon two, minus sign भी आएगा इंटीग्रेशन में, ठीक, और ये लिमिट क्या हो जाएगी जीरो टू टी, तो माइनस वन अपॉन फोर बाहर आ जाएगा, ठीक, और यहाँ पे कोस टी की जगह टी पुट करोगे तो कोस टू टी आ जाएगा, माइनस कोस जी टी की जगह जीरो, तो कोस जीरो हमारा क्या हो जाता है वन। अब क्योंकि हमें इसका वन अपॉन पी स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है, यानी कि इसका एक और बार इंटीग्रेशन करना होगा, तो इसके लिए हम देख लेते हैं जैसे हम कहाँ तक पहुंच गए, यहाँ तक हमने एक बार इंटीग्रेशन कर दिया। अब की बार क्योंकि हमें वन अपॉन एस, यहाँ पे पी की जगह एस है, ये आप एडजस्ट कर लेना क्योंकि बुक बुक पर है, मैंने एस से पढ़ा था तो एस से। तो ये आप क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पे क्योंकि एस स्क्वायर से मल्टीप्लाई हो रहा है तो एक और बार एस से इंटीग्रेशन कर देना। जैसे एक और बार आप एस से इंटीग्रेशन करोगे तो one upon four cos two t minus one आ जाएगा। तो इसे हमने अलग अलग ब्रेक कर लिया, वन अपॉन फोर इन दोनों का multiply cos two t minus one upon four खाली बच गया। तो टी, इसका डी टी का तो टी आ जाएगा जीरो टू टी, इसका क्या आ जाएगा cos two, cos two t का क्या आ जाएगा sine two t upon two. तो इस तरीके से इसका इंटीग्रेशन कर देंगे तो हमारा पूरे का लाप्लास इनवर्स का इंटीग्रेशन आ जाएगा। तो आप इस तरीके से एक बार करके देख लेना, इंटीग्रेशन तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ आपको आता ही होगा, ठीक। तो इस तरीके से जहां भी हमारा, जैसे हमारा लाप्लास में वन अपॉन टी की पावर जितनी से भी मल्टीप्लाई हो रहा होगा उतनी बार हम क्या कर देते थे, इंटीग्रेशन कर देते, या हम ये कहते जितनी भी टी की पावर से डिवाइड होता है, वन अपॉन का मतलब ये तो होता है, उतनी बार हम इंटीग्रेशन कर देते हैं। सिमिलरली लाप्लास इनवर्स में होगा, जितना भी पी की पावर से डिवाइड हो रहा होगा उतनी बार उसका इंटीग्रेशन कर देना है। तो इस तरीके से हम लाप्लास इनवर्स का डिवाइड रूल लगाते हैं।